ये Radio Veritas Asia का हिंदी अनुष्ठान Satyaswar है।
उस समय फिर एक विशाल जनसमूह एकत्र हो गया था और लोगों के पास खाने को कुछ भी नहीं था। ईसा ने अपने शिष्यों को अपने पास बुलाकर कहा, मुझे इन लोगों पर तरस आता है। ये तीन दिनों से मेरे साथ रह रहे हैं और इनके पास खाने को कुछ भी नहीं है। यदि मैं इन्हें भूखा ही घर भेजूं तो ये रास्ते में मूर्छित हो जाएँगे। इनमें कुछ लोग दूर से आए हैं। उनके शिष्यों ने उत्तर दिया, इस निर्जन स्थान में इन लोगों को खिलाने के लिए कहाँ से रोटियाँ मिलेंगी? ईसा ने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियाँ हैं? उन्होंने कहा, सात। ईसा ने लोगों को भूमि पर बैठ जाने का आदेश दिया और वे सात रोटियाँ लेकर धन्यवाद की प्रार्थना पढ़ी और वे रोटियाँ तोड़ तोड़कर शिष्यों को देते गए ताकि वे लोगों को परोसते जाएँ। शिष्यों ने ऐसा ही किया। उनके पास कुछ छोटी मछलियाँ भी थीं। ईसा ने उन पर आशीष की प्रार्थना पढ़ी और उन्हें भी बांटने का आदेश दिया। लोगों ने खाया और खाकर तृप्त हो गए और बचे हुए टुकड़ों से सात टोकरे भर गए। खाने वालों की संख्या लगभग चार हज़ार थी। ईसा ने लोगों को विदा कर दिया। वे तुरंत अपने शिष्यों के साथ नाव पर चढ़े और दलमनूथा प्रांत पहुँचे।